हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज का ये नया वीडियो में आप सभी को ढेर सारा बहुत सारा स्वागत है। मेरा नाम है गोपाल और दोस्तों आज का इस वीडियो में हम बात करेंगे AdMob का ऐड के बारे में। थ्री ऐड होता है, बैनर ऐड, interstitial एड, उसके बाद रिवॉर्ड ऐड। तो ये जो ऐड है दोस्तों ये इंप्लीमेंट किया जाएगा sketchware Pro में। अभी का जो ये लेटेस्ट sketchware Pro है उसके अंदर बनाया जाएगा, ठीक है दोस्तों। आप जो है ना इस वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच कीजिए, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है, एकदम सब कुछ समझ में आ जाएगा। अगर आप जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं ये जो AdMob का ऐड है आप किस तरीके से लगा सकते हैं sketchware के अंदर, अपना प्रोजेक्ट के अंदर, तो इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिलेगा, ठीक है। तो रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए दोस्तों आज का इस वीडियो को लाइक करते हुए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करते हुए स्टार्ट मारते हैं। दोस्तों ये जो प्रोजेक्ट है ना AdMob का ऐड का, banner ad, rewarded video ad, उसके बाद interstitial एड, तो ये जो प्रोजेक्ट फाइल है दोस्तों इसको मैंने पहले से ही बना लिया है, ठीक है। मतलब वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसीलिए दोस्तों मैंने इसको पहले से ही बना लिया है। आपको क्या करना है, ये प्रोजेक्ट फाइल को डाउनलोड करना है। वीडियो का डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिए, वहाँ पर आपको सारा जानकारी मिल जाएगा। आप सबसे पहले दोस्तों इस प्रोजेक्ट फाइल को डाउनलोड कीजिए। उसके बाद दोस्तों इसमें जो है ना ब्लॉक वगैरह का इस्तेमाल किया गया है। ये जो ब्लॉक्स आप देख सकते हैं इसको भी आपको डाउनलोड करना है। आप डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं दोस्तों। मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। ये देखिए गूगल AdMob का दोस्तों जो ऐड का ब्लॉक है ये आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। और दोस्तों इसका भी डाउनलोडिंग लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। आप ये जो जेसन फाइल है आप उसको डाउनलोड कीजिए। दोस्तों प्रोजेक्ट फाइल को आप यहाँ से रिस्टोर कर सकते हैं, मतलब इंपोर्ट कर सकते हैं sketchware में। और जो ब्लॉक फाइल है जो आपने डाउनलोड किया है उसको आपको इंपोर्ट करने के लिए डेवलपर टूल का पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर ब्लॉक मैनेजर का पर क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर प्लस का आइकन का क्लिक करना है और यहाँ पर आपको कुछ भी लिख देना है, AdMob, ठीक है, AdMob इस तरीके से लिख दीजिए, AdMob ऐड ब्लॉक, ठीक है, इस तरह से लिख दीजिए। उसके बाद इसका पर सेलेक्ट कीजिएगा, वहाँ पर आपको रेड कलर वगैरह सेलेक्ट कर लेना है। ये तो आपको आता है ना दोस्तों, आपको पता है ना इसके बारे में, फिर भी मैं आपको बता, बता देता हूं दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आपको इसे सेव कर देना है। सेव करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे ये यहाँ पर आ चुका है दोस्तों AdMob, AdMob ऐड ब्लॉक, इसका पर सेलेक्ट कीजिए दोस्तों। उसके बाद आप इसका पर क्लिक करके आप यहाँ पर इंपोर्ट कर सकते हैं। इसका पर अगर आप क्लिक करेंगे ना तो जो जेसन फाइल आपने डाउनलोड किया है उसका, उसको जाके आप ओके कर दीजिएगा तो वो फाइल यहाँ पर इंपोर्ट हो जाएगा।
दोस्तों ये देखिए आपको इस तरह का फाइल मिलेगा, आपको डाउनलोड मतलब इसका पर ओके करना है, उसके बाद सिलेक्ट कर देना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको जो ब्लॉक वगैरह है आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। आपको ऑल का पर सिलेक्ट कर देना है और यहाँ पर आपको ब्लॉक आ जाएगा, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ये आ जाएगा। तो फिलहाल इसको दोस्तों मैं डिलीट कर देता हूँ क्योंकि ये मेरे पास पहले से ही है, ठीक है, रिमूव परमानेंटली। तो दोस्तों ये मेरा ये ब्लॉग मेरे पास यहाँ पर पहले से ही है, आपको मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए ये ब्लॉग जो है मेरे पास पहले से ही है। उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं इस थ्री डॉट का ऊपर क्लिक कीजिए, लाइब्रेरी का ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पर दोस्तों आपको जो है AdMob का बैनर एड, interstitial एड का आईडी आपको यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। डाल के आपको इसे ऑन कर लेना है, ये तो आपको पता होगा, बताने का ज़रूरत नहीं है दोस्तों। उसके बाद ये प्रोजेक्ट आपको ओपन करना है, यहाँ पर मोर ब्लॉक का ऊपर क्लिक करना है और दोस्तों आपको यहाँ पर रिवॉर्डेड वीडियो ऐड का आपको ब्लॉक यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद interstitial एड का ब्लॉक आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, यहाँ पर आईडी वगैरह का इस्तेमाल किया गया है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर बैनर ऐड का ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। दोस्तों अगर आपको बैनर ऐड का साइज ऐड करना है तो आपको यहाँ पर मैंने मैं यहाँ पर दिया गया है, आपको स्मार्ट बैनर का साइज ऐड करना है या फिर फुल बैनर का ऐड, आप इसको यहाँ पर लगा सकते हैं। और यहाँ पर ये बैनर का जो आईडी है, टेस्ट ऐड आईडी का इस्तेमाल मैंने यहाँ पर किया है दोस्तों, ठीक है। आप लोग इसको चेक कीजिएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं लीनियर टू, ठीक है, मैंने यहाँ पर दोस्तों, ठीक है, इसे मैं कट कर देता हूँ दोस्तों। ये जो लीनियर देख सकते हैं, लीनियर टू आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपका ऐड शो होगा। और दोस्तों अगर आप आ, इसका ऐड लेना चाहते हैं, ये जो यहाँ पर जो एक ऐड व्यू दिया गया है, आप इसका लेना चाहते हैं तो आप इसका भी ले सकते हैं। और इसका जो साइज है, अगर आप इसको घटाना बढ़ाना चाहते हैं, मतलब साइज को अपने हिसाब से रखना रखना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर ऑप्शन देख सकते हैं, ठीक है। ये मैनुअली है दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों ये जो है ये यहाँ का है, ये कोड का है दोस्तों, आपको शायद समझ में आ गया होगा। और बाकी जो है दोस्तों यहाँ पर ये जो है किसी काम का नहीं है, आप इसका इस्तेमाल ही ना करें, ठीक है। ये जो कंपोनेंट यहाँ पर दिया गया है ना, यहाँ पर आपको एरर आ सकता है, तो आप इसका इस्तेमाल ना करें। और बाकी दोस्तों यहाँ पर जो है कोड वगैरह दिया गया है दोस्तों, आपको जो ब्लॉक वगैरह है दोस्तों आपको यहाँ पर मिल जाएगा। जो मैंने ब्लॉक आपको प्रोवाइड किया है, इस ब्लॉक में आपको सारा का सारा ब्लॉक आपको यहाँ पर मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। और ये जो ब्लॉक है दोस्तों, ये जो ऐड व्यू का ब्लॉक है, ये आपको कहाँ पर मिलेगा, ये आपको व्यू में मिलेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, ये आपको यहाँ पर मिलेगा। आप यहाँ पर अगर देखेंगे, ये रहा, ये रहा। तो जो भी ऐड आपने लगाया है उसको आप सेलेक्ट कीजिए, सेलेक्ट कर दीजिए, ये यहाँ पर ऐड कर दीजिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं रिवॉर्ड ऐड को मैंने यहाँ पर लगा दिया है, उसके बाद interstitial एड को यहाँ पर लगा दिया है, उसके बाद यहाँ पर बैनर ऐड को ही मैंने यहाँ पर लगा दिया है, ठीक है। और हाँ दोस्तों, थोड़ा सा मेरे से गलती हो गया है, मैं क्या करता हूँ, एक मिनट, इसको जो है दोस्तों मैं यहाँ से हटा देता हूँ और ये मैं यहाँ पर लगवा देता हूँ, ठीक है। तो ये दोस्तों ये हो गया है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर दोस्तों आप जो है ना ये प्रोजेक्ट फाइल को डाउनलोड कीजिए, उसके बाद चेक कीजिए, आपको यहाँ पर सारा जानकारी मिल जाएगा, ठीक है। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों यहाँ पर जो टोस्ट मैसेजेस शो कर रहा है, अगर आप ऐड को लोड करना चाहते हैं, फेल्ड हो जाता है, ओपन किया है, क्लोज किया है, क्लिक किया है, तो आप यहाँ पर अपने हिसाब से दोस्तों एक्टिविटीज़ को दे सकते हैं, मतलब अपना काम कर सकते हैं दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करेंगे और मेरा मोबाइल का स्क्रीन टूट गया है दोस्तों, आप इसको इग्नोर कीजिए और वीडियो को ध्यान से देखिए। तो दोस्तों मैं जो है ये आपको रन करके इंस्टॉल करके डायरेक्ट यहाँ पर लाइव दिखा देता हूँ, ठीक है। ये कंप्लीट वर्क करेगा विदाउट एरर, कोई भी एरर नहीं आएगा और ये हंड्रेड परसेंट काम करेगा दोस्तों। मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, ठीक है। और कोई भी sketchware है दोस्तों उसमें आप इस प्रोजेक्ट को इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई भी एरर वगैरह नहीं आएगा और आपका जो ऐड है वो हंड्रेड परसेंट शो होगा, ठीक है। आपको मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ दोस्तों, ये देखिए, और ये जो ऐड है दोस्तों यहाँ पर लोड होगा तो यहाँ पर ये टोस्ट मैसेजेस शो करेगा दोस्तों, आप देख सकते हैं जो है ऐड लोड हो गया, रिवॉर्ड ऐड लोड हो गया, interstitial ad जो है लोड हो गया है। अगर ये लोड नहीं होता है तो फेल्ड का टोस्ट मैसेजेस शो करेगा दोस्तों। और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है दोस्तों ये कोड का बैनर ऐड है, उसके बाद ये जो है ये sketchware ऐप के अंदर जो विडगेट है उसका बैनर ऐड है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है फुल स्क्रीन ऐड मतलब interstitial ad यहाँ पर लोड हो गया है, शो कर रहा है। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर वीडियो ऐड का पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो वीडियो ऐड है वो कंप्लीट तरीके से हमारा शो कर रहा है। इसको जो है हम क्लोज कर देंगे दोस्तों और क्लोज का मैसेजेस भी यहाँ पर शो कर रहा है, ठीक है दोस्तों। पूरा का पूरा कंप्लीट प्रोजेक्ट है, इसके अंदर आपको कोई भी एरर वगैरह देखने के लिए नहीं मिलेगा। वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, ये प्रोजेक्ट फाइल को डाउनलोड कीजिए, जो ब्लॉक है आप उसको भी डाउनलोड कीजिए दोस्तों। अगर आप कोड का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसका पर क्लिक कीजिए तो आपको यहाँ पर पूरा का पूरा कोड देखने के लिए मिलेगा। तो आप इस कोड का इस्तेमाल करके भी आप इसको एडिट कर सकते हैं, सीख सकते हैं अपने तरीके से दोस्तों, सीख सकते हैं, सीख लीजिए, अच्छा है। पूरा का पूरा कंप्लीट प्रोजेक्ट है दोस्तों, ठीक है। और दोस्तों और एक बात दोस्तों, यहाँ पर कुछ चीज़ें इंपोर्ट किया गया है, आप ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर बहुत सारे बहुत कुछ इंपोर्ट किया गया है दोस्तों, आप इसको भी ध्यान दीजिएगा, नहीं तो एरर आ सकता है, ठीक है। तो जल्दी चेक कीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक वगैरह मिल जाएगा। और दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आप सभी को हमारे ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा और आपको समझ में आ गया होगा एकदम कंप्लीट तरीके से।
अगर आपको हमारे ये वीडियो अच्छा लगा है ना तो जरूर लाइक कीजिएगा। वीडियो का नीचे आपको लाइक का बटन मिलेगा, क्योंकि डिसलाइक का बटन तो है नहीं दोस्तों, तो लाइक ही कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों अगर आपने अभी तक भी हमारे ये YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हैं दोस्तों, नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देखने के लिए मिलेगा, सब्सक्राइब कीजिए। बगल में जो घंटी बटन है ना उसको ऑल नोटिफिकेशन <coughs> सॉरी उसको ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर मैं आप सभी के लिए हर रोज इन interesting interesting important और हेल्पफुल videos अपलोड करता रहता हूं। ठीक है, जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके लिए अपलोड करूंगा तो तुरंत ही आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा, अगर आप घंटी बटन को ऑल नोटिफिकेशन में सेट करके रखते हैं तो। दोस्तों अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई सवाल है तो जरूर कमेंट कीजिए और इस वीडियो को जितना हो सकता है अपना दोस्तों के पास, फ्रेंड के पास शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह का जबरदस्त इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। अभी के लिए इतना ही, बाय बाय।